किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके चैनल Meri Kheti में। विविधताओं वाले देश भारत में लोक संस्कृति बड़ी समृद्ध रही है। आज भले ही 4G का युग है और इस 4G के युग में हमारे हाथ में बहुत कुछ है, लोकगीत है, फिल्म है, गीत है, संगीत है, मनोरंजन के अनेक साधन हैं। लेकिन एक दौर था जब मनोरंजन के साधनों के रूप में आला, ढोला, रसिया, नौटंकी ऐसी विधाएं होती थी। इसी तरह की कुछ लोक परंपराओं या लोकगीतों को लेके हम आए हैं आपके बीच। हमारे साथ हैं एक लोक गायक। क्या शुभ नाम है आपका?
पीतम सिंह।
अ, बाबा प्रीतम जी, कहाँ के रहने वाले हैं आप?
माधुरी कुंड।
माधुरी कुंड कहाँ पे है?
ये यहाँ से चार किलोमीटर है।
कहाँ से?
अड़ीन से।
जी, तो माधुरी कुंड जो गांव है इसका क्या इतिहास है?
आराम।
ब्रज के कण कण में भगवान कृष्ण की लीलाएं जुड़ी हैं, तो माधुरी कुंड गांव के नाम को लेके या क्या जो हमारी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में क्या है? कहा जाता है कि राधा जी की सखी का नाम था माधुरी।
हाँ, माधुरी रानी मंदिर है वहाँ पर।
जी, अच्छा, वहाँ पे माधुरी रानी का मंदिर है, मतलब राधा जी की सखी के ए, मंदिर वहाँ उस गांव में है और उसी के उन्हीं के नाम पे इस गांव का नाम है माधुरी कुंड।
हाँ जी, कुंड भी है जी जी।
तो कोई कुंड भी है वहाँ? जी, उनके माधुरी के नाम पे। जी, तो वहीं के रहने वाले हैं आप। तो लोक परंपराओं की हम बात कर रहे हैं, रसिया, आला, ढोला और तमाम तरह की चीज़ें उस ज़माने में गाई जाती थी। बड़ा रस बरसता था, लोग समूह में इकट्ठे होते थे। ना टीवी थी ना रेडियो, तो गांव में कहीं किसी के पास आया तो बहुत बाद में, साठ या सत्तर के दशक में। तो मनोरंजन के यही सब साधन थे। तो आज हमें आप क्या सुना रहे हैं?
और मूर्ख नर नहीं प्रभु भगत हो, चाहे कितने उपदेश सुनाए। ऊसर में नहीं बीज उपजता, चाहे कितनों खाद लगाए। बिन विद्या ब्राह्मण नहीं बनता, चाहे कितने तिलक लगाए। कर्म का भोग नहीं टलता है, चाहे कितने तीर्थ नाए। आया बुढ़ापा फिर नहीं जाता, चाहे नेत मलाई खाए। कुत्ता हाड़ मांस नहीं त्यागे, चाहे कितनी खीर खिलाए। सर्प का जहर नहीं घटता है, चाहे कितनों दूध पिलाए। मीठा जल नहीं होए सागर का, चाहे कितनी चीनी डलवाए। साहूकार गरीब न होता, चाहे माल चोर ले जाए।
नीचो नीचताई नहीं छोड़े, चाहे राष्ट्रपति है जाए। चंचल नार के नैन छुपे नहीं, चाहे घूमट ले लटकाए। सतवंती कर सत न डिगता, चाहे कामी कितनो ललचाए। सूरज कभी चाल नहीं बदले, चाहे विश्व युद्ध है जाए। के नर देव न पद्धति छोड़े, चाहे देश विमुख है जाए।
बाबा प्रीतम सिंह जी, पुरातन दौर में गीत संगीत का अनूठा माध्यम था और उस दौर में कृषि की अगर हम बात करें तो खेती भी बड़ी सीमित थी, लोगों के पास साधन सीमित थे, बैलों की जोड़ियां तक सीमित थी, ट्रैक्टर और ये सब चीज़ें नहीं थी। तो खेती से जुड़ा हुआ कोई गीत हमारे श्रोताओं को आप ज़रूर सुनाएं।
और मुँह पे दर्दियो बजनो अकेली पे मैं कहाँ तक पूरो पारूं। चना ने चोरी लग गई है, मटर उखटा लग गयो है, जौन ने कंडुआ लग गयो है, गेहूं को रतुआ लग गयो है, धान को कीड़ा लग गयो है, लाए को चेपा लग गयो है। अरे मुँह पे धर दियो वजन अकेली पे मैं कहाँ तक पूरो पारूं। ईख नहीं कहिए ये बात।
गन्ना।
हाँ गन्ना ईख।
हम्म, क्योंकि उस दौर में गन्ने की फसल बहुतायत में होती थी।
हाँ जी हाँ जी। अरे आए बकनो रसिया मत जानो, ईख के ऊपर है गानो। ईख की इतनी पक्की खेती, जब ईख ने जो है सब फसलों में रोग बता दिया है, ईख की पक्की खेती है वजह से।
जी। हम्म।